दोस्तो इस वीडियो में हम बात करेंगे साथ बड़े खिलाडियों के सिगनेचर मूव के बारे में तो जानने के लिए वीडियो को शुरू से लेके अन तक स्किप किये वगर देखते रहिए चलिए खेलते हैं गबड़ी तो दोस्तो हमारे लिष्ट में पहला खिलाड़ी है फैजल अतरचली जिसका सिगनेचर मूव है डैश दोस्तो डैश करने के लिए बहुत ज़्यादा पावर चाहिए होती है एक डिपेंडर को क्यूंकि रेडर को कोट के बाहर थ्रो करना होता है तो दोस्तो बहुती बड़िया लगता है ये देखने में भी यहाँ पे जो दूसरा खिलाड़ी है वो है अनुप कुमार और इनका जो सिगनेचर मूव है टोट टच हम सभी को पता है दोस्तो सीजन टू और सीजन वन की याद आ जाती है जब अनुप कुमार टोट टच के दुआरा बहुत जादा पॉइंट्स लाया करते थे यहाँ पे तीसे नंबर पे है अजय ठाकूर जिनका सिगनेचर मूव तो है फ्रॉक जम दोस्तो देखने में बहुत अच्छा लगता है फ्रॉक जम में पेर एकदम पेट के सामने आ जाते है मतलब एकदम फ्रॉक के तर है तो उनका सिगनेचर मूव है किक एक्चुली साइट किक वो टाइकॉंडो के भी प्लेयर रह चुके है तो बहुत ही बढ़िया किक लगाते है और अभी भी काफी टाइमों किक लगा लेते हैं और सक्सेस्फूल भी हो जाते हैं यहाँ पे नेक्स्ट प्लेयर है के रेड में जो कि देखने में बहुत अच्छा लगता है और मैंने आज तक किसी इंडियन को यह करते हुए नहीं देखा है फिर जो हमारा नेक्स्ट प्लेयर है वह संदीप नर्वाल और इसका सिगनेचर मूव है ब्लॉक और दोस्ता हम इनके जो ब्लॉक से वह सीजन 5-6 म को काफी बार आउट कर चुके है तो दोस्तों यह थे साथ टॉप खिलाड़ी और उनके कुछ सिगनेचर मूव अब मैं आपको एक छोटी सी क्लिप दिखाऊंगा प्लेयर स्पोर्ट एप के बारे में तो वह आप ज़रूर देखिए दोस्तों डाउनलोड कीजिए प्लेयर वगरा ओपर्स भी आपको देते रहते हैं जो आपके स्क्रीन पर रिफरल कोड है उसको यूज करना ना भूलिएगा दोस्तों और जो भी इसके प्रेडिक्शन है वह अगर आपको फॉलो करते रहना है और जानने है तो इंस्टाग्राम पर हमें फॉलो करना ना दिस्क्रीप्शन वोक्स अगर आप ये वीडियो यूट्व पे देख रहे है तो सब्सक्राइब करना ना भूलिएगा और आप ये वीडियो फेस्बुक परूलना ना भूलिएगा फिर मिलेंगे एक नए वीडियो में एक नए अपडेट के साथ तब तक के लिए झाल